aam admi party और congress के बीच में सहमति नहीं बन पा रही है और हाल ही में जब राघव चड्ढा गाड़ी में बैठने वाली तो उन्होंने मीडिया से कहा कि उम्मीद पर तो दुनिया कायम है। दरअसल जब से haryana के विधानसभा चुनाव की सुगबुगाहट तेज हुई, उसके बाद से लगातार ये बातें सामने आ रही थी कि aam admi party और congress गठबंधन करेगी। congress के दीपक बावरिया को जिम्मेदारी दी गई है सीटों को लेकर बातचीत करने को लेकर, और दूसरी तरफ aam admi party से राघव चड्ढा इस वक्त बातचीत कर रहे हैं congress के दीपक बावरिया से, ताकि सीटों को लेकर बातचीत हो जाए। शनिवार को महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई और इस बैठक में भी सीटों को लेकर कोई बातचीत नहीं बन पा रही है। बातचीत क्यों नहीं बन पा रही है वो भी जरा आप सुनिए। दरअसल congress ने इकहत्तर सीटों पर haryana विधानसभा चुनाव में इकहत्तर सीटों पर अपने उम्मीदवार तय कर लिए हैं। उन्होंने स्पष्ट कर लिया कि इकहत्तर सीटों पर किस किस विधानसभा सीट पर किसे, अ, चुनावी मैदान में उतारा जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ aam admi party का कहना है कि कम से कम दस सीटें aam admi party चुनाव लड़ने के लिए तैयार है, यानी कि दस सीटों की डिमांड रखी गई है। लेकिन congress का ये कहना है कि मैक्सिमम चार या पांच सीट, पांच से ज्यादा नहीं, चार या पांच सीट ही, अ, congress aam admi party को देगी चुनाव लड़ने के लिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि बत्तीस सीटों पर congress ने अपने उम्मीदवार पहली सूची जारी कर दी जिसमें बत्तीस सीटों के उम्मीदवार घोषित कर दिए गए हैं। लेकिन एक खास बात यह है कि जिन बत्तीस सीटों पर उम्मीदवार घोषित किए गए हैं उनमें वो विधानसभा सीटें शामिल नहीं हैं जिसकी डिमांड यहां पर aam admi party कर रही है। aam admi party जिन चार, जिन दस सीटों की, अ, डिमांड कर रही है, बाकायदा नाम बताए जा रहे हैं और उन सीटों पर congress भी अपने पक्के दावेदारों को उतारने की कोशिश में है। लेकिन अभी जो पहली सूची जारी की गई जिसमें बत्तीस उम्मीदवारों के नामों का ऐलान है, उसमें वो दस सीटें नहीं आ रही हैं। बड़ी बात यह है कि जिन चार से पांच सीटों पर congress चुनाव लड़ने के लिए बोल रही है, उन सीटों पर aam admi party सहमत नहीं है, बन नहीं पा रही है। यानी कि दि-, जिन दस सीटों की डिमांड aam admi party Congress से कर रही है उसको लेकर congress सहमति नहीं जता रही है, और जिन चार से पांच सीटों की बात congress कर रही है उन सीटों पर aam admi party तैयार नहीं है चुनाव लड़ने को लेकर। इसलिए बार बार ये कयास लगाई जा रही है कि क्या गठबंधन हो पाएगा, और दूसरी तरफ गठबंधन नहीं हो पाने की वजह से आ, बीजेपी को एक अच्छा खासा मौका मिल गया। उनका ये कहना है कि अगर Congress पार्टी aam admi party के साथ गठबंधन करती है तो वो और जो उसकी साख है खराब हो जाएगी और वो नीचे चली जाएगी। हालांकि अभी तक ये कहा जाता रहा है हर इलेक्शन में कि अगर congress के साथ किसी भी राजनीतिक पार्टी ने गठबंधन किया तो वो पार्टी खत्म हो जाएगी, क्योंकि congress को, क्योंकि congress तो खत्म होने की कगार पर है। लेकिन लोकसभा इलेक्शन के बाद जिस तरीके से congress की सीट अचानक से बहुत तेजी से बढ़ी है, उसके बाद अब haryana में तो आप जानते हैं congress का अच्छा खासा जनाधार है, और उसके बाद ये माना जा रहा है कि अगर aam admi party Congress के साथ गठबंधन कर लेती है तो एक मजबूत दावेदारी हो जाएगी गठबंधन की और बीजेपी से टक्कर देने के लिए ये बहुत मजबूत कहलाई जाएंगे। लेकिन अभी कांग्रेस और आम आदमी के बीच में ही आ, नहीं बन पा रही, aam admi party और कांग्रेस के बीच में सहमति नहीं बन पाना, यानी कि तीसरी पार्टी को अच्छा खासा मौका मिल जाना haryana के इलेक्शन में अपनी मजबूती दिखाने का। लेकिन कांग्रेस की भरपूर कोशिश ये है, क्योंकि कांग्रेस आश्वस्त है कि उनको अच्छा खासा वोट बैंक उनके हिस्से में आने वाला है और यही कारण है कि कांग्रेस आश्वस्त होते हुए अपने इकहत्तर सीटों पर नामों के ऐलान तो नहीं की है वो, लेकिन उन्होंने तय कर लिए अपने उम्मीदवार। अब देखना यही है कि aam admi party और कांग्रेस के बीच में सहमति बन पाती है कि नहीं बन पाती है। क्या राघव चड्ढा जिस उम्मीद की बात कर रहे हैं कि उम्मीद पर तो दुनिया कायम है, उस उम्मीद पर क्या गठबंधन कायम हो पाता है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। जल्दी लगातार बैठकें हो रही है। दीपक बावरिया दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से जिन्हें जिम्मेदारी दी गई है गठबंधन मजबूत करने के लिए, बनाने के लिए, गठबंधन करने के लिए, वो कहां तक पहुंच पाते हैं इस गठबंधन को सफल बनाने के लिए, या फिर कौन कॉम्प्रोमाइज करेगा, ये भी देखना होगा। क्या कांग्रेस ज्यादा सीटें देगी या फिर क्या aam admi party चार से पांच सीटों पर ही चुनाव लड़ने के लिए राजी हो जाएगी, या कोई बीच का कोई और हल निकाला जाएगा। देखना यही है कि क्या होता है। फिलहाल तो सीटों को लेकर aam admi party और कांग्रेस के बीच में सहमति नहीं बन पा रही है, बैठकें लगातार होने वाली हैं। अभी तो उम्मीद पर दुनिया कायम है कि लाइन पर राघव चड्ढा टिके हुए हैं।